हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Jain knowledge hub पर, where you can enhance your knowledge. दोस्तों, मैं आज फिर से आपके लिए लेकर आया हूँ CTET और UP-TET के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज, जिसमें आज हमारा 6th पार्ट है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये क्वेश्चन आपके आने वाले CTET और UP-TET के पेपर में बहुत ही अच्छे होने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, तो इनको ध्यान से पढ़िएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है इसमें, व्यवहारिक क्षमताओं में वह सापेक्ष स्थायी परिवर्तन जो कि प्रचलित अभ्यास का परिणाम होता है उसे क्या कहते हैं? आपके ऑप्शंस हैं अभिप्रेरणा, अधिगम, अभिवृत्ति और अभिक्षमता। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका अधिगम, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। तो दोस्तों बात करते हैं कि अधिगम होता क्या है। तो दोस्तों सीखना इसका एक शाब्दिक हिंदी में अर्थ है, यानी अधिगम माने सीखना, यानी कि सीखना एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम अभ्यास के फलस्वरूप जो हमने अभ्यास किया है अपने व्यवहार में जैसा परिवर्तन हमको चाहिए एक ऐसा स्थायी परिवर्तन अपने अंदर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है इसमें कि बैटरी का प्रयोग निम्न में से किसके मापन हेतु किया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं रुचि, व्यक्तित्व, बुद्धि और अभिक्षमता। तो दोस्तों बैटरी का प्रयोग सर्वप्रथम हमारा ये भाटिया बैटरी है, भाटिया बैटरी जो बुद्धि के परीक्षण के लिए इस्तेमाल की गई थी। ठीक है, ये शाब्दिक बुद्धि का परीक्षण करती है। इसको भारत में भाटिया, एक भाटिया नाम के वैज्ञानिक थे, उन्होंने बनाया था। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों इसमें क्षेत्र सिद्धांत निम्न में किस वर्ग का सिद्धांत है? आपके ऑप्शंस हैं संरचनावादियों का, व्यवहारवादियों का, मनोविश्लेषकों का और गेस्टाल्टवादियों का। तो दोस्तों इसका आपका सही ऑप्शन होगा इसमें ऑप्शन नंबर डी, यानी कि क्षेत्र सिद्धांत गेस्टाल्टवादियों का सिद्धांत है। अब बात करते हैं दोस्तों कि क्षेत्र सिद्धांत जो गेस्टाल्टवादी है ये कौन-कौन थे। तो दोस्तों गेस-, गेस्टाल्टवादी को जेम्स वर्दिमर ने, आपका कोहलर ने, कुर्ट लेविन ने और कुर्ट कोफा ने, इन चारों जर्मन के जो साइंट वैज्ञानिक थे, मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने इसकी स्थापना की थी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और बात करते हैं, चलो आपको बताता हूँ क्षेत्र सिद्धांत होता क्या है। तो दोस्तों एक अधिगम संबंधी जो हमारा क्षेत्र सिद्धांत है इसको कुर्ट लेविन के द्वारा दिया गया था। ठीक है दोस्तों, जो एक गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिक थे। अब लेविन इसमें कहते हैं कि मानव जो व्यवहार व्यक्ति, यानी जो किसी व्यक्ति का जो व्यवहार है और उसका वातावरण इन दोनों का प्रतिफल होता है। कहने का मतलब है कि जो मानव है हमारा, वो उसके व्यवहार और वातावरण दोनों का प्रतिफल है, जिसको हम सांकेतिक रूप में B इक्वल टू फलन पी ई, P का मतलब पर्सन और E का मतलब आपका एनवायरनमेंट और आपका B का मतलब होगा बिहेवियर यानी कि व्यवहार, ठीक है, इसके द्वारा प्रदर्शित करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। अगले क्वेश्चन में आपको दिया है कि मनोवैज्ञानिक की प्रथम प्रयोगशाला को किसने स्थापित किया था। आपके ऑप्शंस हैं सिगमंड, डब्ल्यू वुंट, पॉवलोन और वॉटसन। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा आपका डब्ल्यू वुंट। तो डब्ल्यू वुंट को बोलते हैं दोस्तों हम विलियम वुंट, और विलियम वुंट जो हैं आपके जर्मनी के रहने वाले हैं और इन्होंने अठारह सौ उनासी, ठीक है दोस्तों, अठारह सौ उनासी को इस प्रयोगशाला का गठन किया था। ठीक है दोस्तों, दोस्तों अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अपना। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिक की आधारशिला किसने रखी थी? आपके ऑप्शंस हैं मैक्स वर्दिमर, पोंज ब्रांटोनो, एडगर रूबिन और कर्ट लेविन। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा आपका मैक्स वर्दिमर और कर्ट लेविन। तो दोस्तों हमारे, मैंने आपको पहले क्वेश्चन में बताया था कि गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिक को चार जर्मनी के जो वैज्ञानिक थे उन्होंने इसकी आधारशिला रखी थी। उनके नाम थे Max Wertheimer, Kurt Lewin, Kurt Koffka और कोहलर। ठीक है दोस्तों, इन चारों ने इस गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिक की आधारशिला को रखा था। तो, तो दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है, संघनन सिद्धांत निम्न में से किससे संबंधित है? आपके ऑप्शंस हैं अभिप्रेरण, अधिगम, स्मृति और सृजनात्मक। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि संघनन सिद्धांत आपका स्मृति से संबंधित रखता है। तो दोस्तों स्मृति का मतलब होता है याद रखना। ठीक है दोस्तों, तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगले क्वेश्चन में दिया आपका, संज्ञान किस बुद्धि के सिद्धांत का हिस्सा है? आपके ऑप्शंस हैं समूह कारक सिद्धांत, प्रतिदर्श सिद्धांत, गिलफोर्ड का सिद्धांत, फ्लूइड तथा क्रिस्टलाइज्ड का सिद्धांत। तो दोस्तों संज्ञान बुद्धि का सिद्धांत जो है वो गिलफोर्ड जी ने दिया था। वो इन्होंने इसे इसमें तीन विमाएं दी थी। पहली विमा थी संक्रिया, दूसरी थी विषय वस्तु और तीसरी थी दोस्तों उत्पादन। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपना। हमारा अगला क्वेश्चन है, पियाजे मुख्य रूप से किसके अध्ययन के लिए जाने जाते हैं? आपके ऑप्शन हैं दोस्तों यौन का यौन विकास, भाषा विकास, संज्ञानात्मक विकास और सामाजिक विज्ञान विकास। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी संज्ञानात्मक विकास।
अब दोस्तों जो आपके जिन पियाजे थे, इन्होंने अपने तीन बच्चे जो उनके थे उन पर एक एक्सपेरिमेंट किया था, एक परीक्षण किया था, जिसका नाम दिया था उन्होंने संज्ञानात्मक विकास। ठीक है दोस्तों, दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है आपका, जब मानव शरीर के एक भाग को दिए गए प्रशिक्षण का अंतरण दूसरे भाग में होता है तो उसे क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन हैं क्षैतिज अंतरण, ऊर्ध्व अंतरण, द्विपार्श्विक अंतरण और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों हम बात करते हैं जब किसी एक मानव को किसी एक हाथ के एक हाथ से परीक्षण दिया जाता है तो उसका अगर दूसरे हाथ भी वही कौशल से करता है या किसी दूसरे हाथ से, यानी बाएं हाथ से दाएं हाथ में कौशल पहुंचता है या बाएं हाथ से दाएं हाथ में पहुंचता है, तो इस प्रकार के प्रशिक्षण का जो अंतरण होता है उसको बोलते हैं हम द्विपार्श्विक अंतरण, यानी कि दो जगह जो ट्रांसफर हो रहा है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों अगले क्वेश्चन से पढ़ते हैं अपना। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दिए गए प्राप्तांकों के समूह में जो प्राप्तांक बहुधा सबसे अधिक बार आता है उसे कहते हैं। आपके ऑप्शंस हैं मध्यमान, बहुलक, माध्यांक और मानक विचलन। तो दोस्तों जो बहुत बार आता है, अधिक बार आता है, उसको हम लेते हैं बहुलक में, यानी बहु माने बहुत सारे, यानी कि जिन प्राप्तांकों को बार बार आता है, जिनकी पुनरावृत्ति बार बार होती है, उसे क्या बोलते हैं हम लोग? बहुलक। ये सांख्यिकी का हिस्सा है। ठीक है दोस्तों, तो अगले क्वेश्चन से पढ़ते हैं दोस्तों। अगले क्वेश्चन में बोला है अल्बर्ट बंडूरा निम्न में से किस सिद्धांत से संबंधित हैं? आपके ऑप्शंस हैं व्यवहारात्मक सिद्धांत, सामाजिक अधिगम सिद्धांत, विकास का संज्ञानात्मक सिद्धांत और विकास का मनोसामाजिक सिद्धांत। तो दोस्तों उसका सही ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अल्बर्ट बंडूरा आपके सामाजिक अधिगम सिद्धांत से संबंधित है। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन से बढ़ते हैं दोस्तों। अगले क्वेश्चन में बोला है दोस्तों आपका, मानव व्यक्तित्व के मनोलैंगिक विकास को निम्न में किसने महत्व दिया था? आपके ऑप्शन हैं दोस्तों हॉल, केमेनियस, होलिंगवर्थ और प्रायड। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी मानव व्यक्तित्व के मनोलैंगिक विकास को सिगमंड फ्रायड ने दिया था। तो दोस्तों इन्हें इन्होंने आपका इड, ईगो और सुपर ईगो, यानी इड, ईगो और सुपर ईगो की अवधारणा भी इन्होंने ही दी थी, यानी प्रायड ने ही इनकी अवधारणा भी दी थी। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, हॉल का सिद्धांत निम्न में किसकी व्याख्या करता है? आपके ऑप्शंस हैं अधिगम में अभिप्रेरण की भूमिका, बुद्धि की प्रकृति, मूल्यों का विकास, किशोरों का मनोविज्ञान। तो दोस्तों उसका सही ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि किशोरों का मनोविज्ञान। तो दोस्तों होल जो हैं ये पहले अमेरी अमेरिकी वैज्ञानिक हैं जिन्होंने किशोरावस्था का अध्ययन किया और इन्होंने कहा कि यह एक आंधी तूफान की अवस्था है, यानी कि यह एक तनाव व तूफान की अवस्था है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगले क्वेश्चन से बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, टर्मन के अनुसार 90 से 100 बुद्धि लब्धि का बालक माना जाता है। आपके ऑप्शन हैं सामान्य बुद्धि, मंद बुद्धि, श्रेष्ठ बुद्धि और क्षीण बुद्धि। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सामान्य बुद्धि। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए यानी सामान्य बुद्धि। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। आपका अगला क्वेश्चन है, मानसिक आयु का प्रत्यय दिया है। आपके ऑप्शंस हैं स्टर्न ने, बिने साइमन ने, टर्मन ने और सिरिल बट ने। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा आपका बिने और साइमन ने, यानी बिने और साइमन ने मानसिक आयु का सिद्धांत जो है या इसका कंसेप्ट दिया है। ठीक है दोस्तों, बिने और साइमन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये वाला। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का नियम नहीं है? आपके ऑप्शन हैं तनाव का नियम, तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम और अभ्यास का नियम। ठीक है दोस्तों, तो इसमें से जो सीखने का नियम नहीं है वो है आपका तनाव का नियम। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आपको बोला है कि समृद्ध प्रतिक्रिया सिद्धांत में पोवलोव ने प्रयोग किया है। ऑप्शन है आपके कुत्ते पर, बिल्ली पर, बंदर पर और चूहे पर। तो दोस्तों पोवलोव ने अपने पालतू कुत्ते पर इसका प्रयोग किया था। ठीक है दोस्तों, थॉर्नडाइक ने बिल्ली पर प्रयोग किया था, कोहलर ने बंदर पर प्रयोग किया था और स्किनर ने चूहे और कबूतर पर अपना प्रयोग किया था। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन बोला कि सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। आपके ऑप्शंस हैं कोहलर, थॉर्नडाइक, पोवलोव और वुडवर्थ। तो दोस्तों सूझ द्वारा सीखने का सिद्धांत का प्रतिपादन आपका कोहलर जी ने किया था। ठीक है दोस्तों, और इस सिद्धांत के अनुसार कि किसी अभ्यास का प्रशिक्षण नहीं है, मतलब ये किसी अभ्यास का प्रशिक्षण नहीं है बल्कि अचानक आई सूझ में होता है, यानी कोई हम सीख कोई भी चीज़ सीखते हैं वो अभ्यास से नहीं बल्कि अचानक से आई सूझ में होता है। ठीक है, और इसका इन्होंने एक्सपेरिमेंट अपना जो किया था वो बंदर के ऊपर किया था जिसका नाम था सुल्तान। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। अगले क्वेश्चन में बोला है कि सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण रखने की असफलता को कहते हैं। आपके ऑप्शंस हैं स्मृति, कल्पना, विस्मृति और ध्यान। तो दोस्तों सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता को हम बोल, बोलते हैं विस्मृति। अब दोस्तों विस्मृति क्या होती है? तो विस्मृति को ही हम विस्मरण स्मरण भी बोलते हैं। यानी ये तब होती है, ये एक प्रकार की भूल है, एक प्रकार की भूल, और ये तब होती है जब सीखा हुआ ज्ञान ना तो धारण हो और ना ही धारण किया जा सके, तब हम विस्मरण उत्पन्न हो जाता है हमारी बुद्धि में और हम उसको, हमें उसको बार-बार पढ़ना पड़ता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, यदि पूर्व ज्ञान व अनुभव नए प्रकार के सीखने में सहायता करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? आपके ऑप्शंस हैं सकारात्मक प्रशिक्षण संसारण स्थानांतरण, नकारात्मक प्रशिक्षण स्थानांतरण, प्रशिक्षण स्थानांतरण और सीखना। तो दोस्तों यदि पूर्व ज्ञान व अनुभव को नए प्रकार के सीखने में सहायता मिलती है तो उसे हम लोग बोलते हैं आपका सकारात्मक प्रशिक्षण स्थानांतरण, यानी कि धनात्मक प्रशिक्षण स्थानांतरण। इसको हम धनात्मक प्रशिक्षण अंतर, स्थानांतरण भी बोल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन है आपका, दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार की नकल है। ऑप्शन है आपके अनुकरण, सीखना, कल्पना और चिंतन। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी अनुकरण, यानी कि किसी व्यक्ति की नकल उतारना हम किस में लेते हैं, अनुकरण करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा अगला क्वेश्चन है, कार्य को आरंभ करने, कर करने, जारी रखने और नियमित करने की प्रक्रिया है। आपके ऑप्शंस हैं संवेदना, प्रेरणा, सीखना, प्रत्यक्षीकरण। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जब आप किसी कार्य को करते हैं या उसको जारी रखते हैं या उसको नियमित करते हैं तो इसमें आपको क्या मिलती है, प्रेरणा मिलती है। और गुण के अनुसार अभिप्रेरणा यानी प्रेरणा और अभिप्रेरणा की एक ही बात है। तो गुण ने बताया कि किसी कार्य को प्रारंभ करने, जारी रखने अथवा नियंत्रित करने या नियमित करने की एक प्रक्रिया को ही हम लोग अभिप्रेरणा बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अपने अगले क्वेश्चन से बढ़ते हैं दोस्तों। विस्मृति कब करने का उपाय है? विस्मृति कम करने का उपाय है। आपके ऑप्शंस हैं सीखने की त्रुटिपूर्ण विधि, सीखने में कमी, पाठ की पुनरावृत्ति, स्मरण करने में कम ध्यान देना। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा आपका पाठ की पुनरावृत्ति, यानी कि विस्मृति, यानी कि आप अगर अपने पाठ को बार-बार दोहराएंगे तो इससे आपकी विस्मृति यानी भूलने की जो समस्या है उससे छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, क्रोध व भय प्रकार हैं। ऑप्शन है आपके संवेग, अभिप्रेरणा, परिकल्पना, मूल प्रवृत्ति। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा आपका संवेग, यानी क्रोध और भय ये क्या है, संवेग के ही प्रकार हैं। तो दोस्तों मैकडूगल जो हैं इन्होंने चौदह संवेगों की एक व्याख्या की है, जिनमें से कुछ जो हमारे संवेग हैं या प्रतिक्रियाएं हैं वो हैं जैसे कि हृदय की गति में परिवर्तन, ठीक है, या रक्तचाप में परिवर्तन हो, या सांस की जो गति है हमारी, सांस लेने में जो प्रॉब्लम होती है उसमें कोई परिवर्तन हो, या बाहरी अंगों में कोई परिवर्तन आदि हो, तो ऐसे इस प्रकार इन्होंने चौदह संवेग बताए हैं। ठीक है, किसने बताए हैं दोस्तों? मैकडूगल, मैकडूगल। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार की नकल है, ये हम ऊपर ही पढ़ चुके हैं, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अनुकरण। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों बात करते हैं, हमने अपने पहले क्वेश्चन में बताया था कि मानसिक आयु होती क्या है। ठीक है दोस्तों, तो मानसिक आयु के हम बारे में बात करें तो मानसिक आयु जो होती है वो एक दूसरे प्रकार की आयु होती है। ठीक है दोस्तों, जो हमारी मानसिक आयु है ये एक प्रकार की आयु होती है जो बुद्धि को मापने में प्रयोग की जाती है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों इसका जो आविष्कार है वो बिने और साइमन ने किया था। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं कि वास्तविक आयु क्या होती है। तो दोस्तों वास्तविक आयु से हमारा जो तात्पर्य है वो क्या है कि किसी व्यक्ति के जन्म से लेकर आज तक की आयु से होता है, यानी कि कोई बच्चा जन्म लेता है और उसकी जो फिलहाल जो उसकी आयु है उस तक का होता है। जबकि मानसिक आयु होती है वो उसकी बुद्धि लब्धि होती है। जैसे कि मैं बात करूं कि अगर कोई व्यक्ति या कोई बच्चा आठ साल का है और उसको नौ साल के जितने बच्चे का ज्ञान है, उसकी उम्र कितनी है आठ साल, लेकिन उसको ज्ञान कितना है जितना नौ साल के बच्चे को होता है, तो दोस्तों उसकी मानसिक आयु जो होगी वो होगी आपकी एक साल। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों इसका सूत्र होता है एक बुद्धि लब्धि, इसका सूत्र होता है दोस्तों आपका कि बुद्धि लब्धि बराबर होता है आपका मानसिक आयु, ठीक है, मेंटल एज अपॉन आस में होता है आपका वास्तविक आयु यानी कि रियल एज, मेंटल एज और आपकी रियल एज इंटू हंड्रेड। ठीक है दोस्तों, तो इसका क्या होता है, एक सूत्र होता है जिसमें हम आराम से उसकी मेंटल आयु निकाल सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और इससे आगे भी हम अपनी वीडियो लेते लेकर आते रहेंगे और इससे पहले जितने भी वीडियो हैं उनका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Thank you.